Alright guys welcome back PHP oops में हम लोग आज देखने वाले हैं डिस्ट्रक्टर्स और अगर आप लोगों ने गाइस अभी तक PHP की playlist एक्सेस नहीं करी है तो इसको काइंडली प्लीज़ एक्सेस कर लेना, क्योंकि ये वो जगह है जहाँ पर मैंने आप लोगों के लिए स्टेप बाय स्टेप सारे वीडियोस बना के रखे हुए हैं। सो काइंडली एक्सेस इट आप लोग इसको एक्सेस नहीं करोगे तो फिर आपको प्रॉब्लम होगी अगर आप एक बिगिनर हो PHP के तो। तो विद that side हम लोग आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर PHP के डिस्ट्रक्टर देखते हैं। अब यहाँ पर मैं एक सवाल एड्रेस करना चाहता हूँ जो कि बहुत सारे लोगों ने पूछा, और वो सवाल ये है, ऊप्स में प्रॉब्लम हो रही है। ये सवाल नहीं है, ये एक स्टेटमेंट है। ऊप्स में प्रॉब्लम हो रही है, और ऊप्स में प्रॉब्लम अगर आप लोगों को हो रही है तो आप पता है कौन है? आप एक नॉर्मल इंसान है, क्योंकि ऊप्स एक ऐसी चीज़ है जिसमें प्रॉब्लम थोड़ी सी होगी ही। उस प्रॉब्लम के साथ आगे बढ़ना है, फिर प्रैक्टिस से उस प्रॉब्लम को दूर करना है। तो ये आपकी स्ट्रैटेजी रहनी चाहिए। अगर आप एक ऐसे इंसान हो जो ऊप्स को बहुत ही मतलब ईजीली समझ पा रहा है, तो हाँ, तो आप ब्लेस्ड हो विद सम सुपर पावर्स। मतलब ऐसा नहीं है कि ये पॉसिबल नहीं है, पॉसिबल होता है। कुछ लोगों का दिमाग होता है तेज़, बहुत तेज़ होता है, वो एकदम से पकड़ लेते हैं चीज़ें पहली बार में ही। और आप लोग का अगर दिमाग उतना तेज़ है तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, लेकिन नॉर्मल लोगों को थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी ऊप्स में। हो सकता है जो वीडियो आप लोग एक बार देख के समझ पाते थे उसको आपको दो बार देखना पड़े। अगर कोई किताब वगैरह है उसको अगर आप एक बार पढ़ रहे हो तो दो बार पढ़ना पड़े। अगर आप नोट्स पढ़ रहे हो कहीं से भी तो आपको हो सकता है उसको दो बार पढ़ना पड़े। But at the end of the day आपको जो ऊप्स है वो यहाँ पर अगर आप लोग मेरे वीडियोस फॉलो कर रहे हो वो समझ में आ जाएगी। मैं ऐसे स्ट्रक्चर करके बना रहा हूँ, ठीक है। तो ऊप्स में कुछ नहीं है। अगर मैं वापस से, क्योंकि इतने लोगों ने बोला ही कि ऊप्स में प्रॉब्लम आ रही है, अगर मैं वापस से आऊँ जल्दी से एक क्विक आपको एक मिनट का इंट्रो जल्दी से दूँ वापस से और एक रिवीजन जिसे बोलते हैं वो दूँ, तो मैं ये कहूँगा कि Object Oriented Programming programming करने का एक स्टाइल है, ये एक तरीका है, ये कोई जादू नहीं है, ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि इसके बिना काम नहीं चलेगा। ये एक नया तरीका है। जैसे कि हर काम को करने के अलग-अलग तरीके आते हैं। पहले मान लो हो सकता है कि आप पेन और पेपर में लिख के जो है किसी को पढ़ाते हो, फिर आपने सोचा कि बच्चे आप ज़्यादा पढ़ा रहे हो तो आपने बोर्ड में पढ़ाना चालू कर दिया। अब इसका मतलब ये तो नहीं है कि आप पेन और पेपर में पढ़ा नहीं सकते, आप पढ़ा भी सकते हो, लेकिन आपको बोर्ड में पढ़ाना थोड़ा कन्वीनियंट लगेगा, क्योंकि वो चीज़ जो है वो आप ज़्यादा बच्चों को एड्रेस कर पा रहे हो, एक बात आप लोग बता पा रहे हो, पहुंचा पा रहे हो, बच्चों को भी फ़ायदा होगा, आप भी आसानी से खड़े होकर घूम घाम के पढ़ा सकते हो। कॉपी पे पढ़ा रहे हो तो पाँच से ज़्यादा लोग हो जाएंगे तो थोड़ी सी भीड़ हो जाएगी, हालांकि पढ़ वो भी लेंगे। तो एक काम को करने के दस तरीके हो सकते हैं। यहाँ पर Object Oriented Programming जो है वो कोड लिखने का एक तरीका है, कोड को स्ट्रक्चर करने का एक तरीका है, और एक ऐसा तरीका है जो कि over the period of time prove हुआ कि काफ़ी अच्छा तरीका है बड़े कोड बेस को मेंटेन करने का। तो हमने कहा चलो भाई इसको यूज़ करते हैं।
PHP में आया ये C plus plus Java Python most of languages object oriented हो रही हैं। अब कोई भी मॉडर्न लैंग्वेज भी आती है तो वो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड फीचर के साथ ज़रूर आती है। तो हो सकता है आप इस बात को अप्रिशिएट ना कर पाएँ कि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड क्यों यूज़ करें, लेकिन कुल मिला के बात यही है, अगर आप थोड़ा बहुत भी कोड लिखेंगे, आगे बढ़ेंगे तो आपको जो है समझ में आ जाएगा कि किस तरह से एक क्लास जो है उसको एक एंटाइटी की तरह से रिप्रेजेंट किया जा सकता है। तो क्लास क्या होता है? क्लास एक टेम्पलेट है जिससे हम बनाते हैं ऑब्जेक्ट्स। ऑब्जेक्ट्स क्या होते हैं? ऑब्जेक्ट्स वो चीज़ें होती हैं जिसके अंदर प्रॉपर्टीज़ और मेथड्स होते हैं। प्रॉपर्टीज़ मतलब वेरिएबल्स, मेथड्स मतलब फंक्शंस। ऑब्जेक्ट के अपने फंक्शन है, अपनी प्रॉपर्टी है उसकी, ठीक है। ये नहीं, पहले क्या होता था, हम वेरिएबल बनाते थे तो किसी फंक्शन को कॉल करते थे, उसको हम वेरिएबल देते थे, कहते थे वैल्यू वन, सम को देते थे वैल्यू वन टू थ्री, हमें रिटर्न में छः मिलता था, यानी कि वन टू और थ्री का सम क्या हो गया, छः। यहाँ पर क्या होता है कि एक ऑब्जेक्ट अपने आप में एक एंटाइटी है, जैसे कि प्लेयर मैंने ऑब्जेक्ट बनाया था, वो एक एंटाइटी है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्लासेस की मदद से ऑब्जेक्ट्स बनाते हैं। क्लास एक टेम्पलेट होती है। अगर कार एक क्लास है तो मारुति सुजुकी ऑल्टो और स्विफ्ट उसके दो ऑब्जेक्ट्स हैं, ठीक है। ऊप्स को हम लोग क्यों यूज़ करते हैं? वो हमारे कोड को ड्राई बनाने में मदद करती है। ड्राई मतलब do not repeat yourself. हमने अगर एक बार कोड लिखा तो हम उसको रिपीट क्यों करें? अब आप लोग कहोगे कि यार मैं तो रिपीट करूंगा, मेरे पास तो भाई कॉपी पेस्ट भी है, मेरे पास हार्ड डिस्क में भी बहुत स्पेस है, तो मैं तो यूँ करके कॉपी करूंगा और पेस्ट कर दूंगा उसको सौ जगह, क्या प्रॉब्लम है इसमें? इस अप्रोच में प्रॉब्लम ये है कि अगर आपने एक लाख जगह पेस्ट कर दिया और फिर आपको फ्यूचर में चेंज करने की ज़रूरत पड़ती है तो आपको एक लाख बार करना पड़ेगा चेंज। क्या आप आओगे हर फाइलों में आके एडिट करोगे? क्या इतना वो है आपके पास टाइम और इतना दिमाग है कि आपका दिमाग कितना ख़राब हो जाएगा अगर आप एक एक फ़ाइल को एडिट करोगे? लेकिन अगर आप सिर्फ एक फ़ाइल का इस्तेमाल करके बाकी सारी फाइल्स में उसको इंपोर्ट कर रहे थे तो शायद आपको सिर्फ एक जगह चेंज करना पड़े, ठीक है। तो चेंजिंग का भी देखो आप, फ्यूचर का भी देखो, आप तो ये बोल दोगे कि मेरे पास हार्ड डिस्क भी है, मैं तो भाई अलग अलग बना लूँ, मैं क्यों इनहेरिट करूँ, मतलब ये सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आनी चाहिए, बेसिक है ये, तभी आप लोग जो है आगे अप्रिशिएट करोगे इसको। फिर हमने देखा कि भाई हम लोग इस तरह से एक क्लास को लिख सकते हैं। एक क्लास एक एंटाइटी होती है, इसकी अपनी प्रॉपर्टीज़ यानी कि वेरिएबल का एक फैंसी नेम और मेथड्स यानी कि फंक्शन का फैंसी नेम इसके अपने होते हैं, ठीक है। क्लास के अंदर जो प्रॉपर्टीज़ और मेथड्स हैं उसको आप एरो ऑपरेटर से एक्सेस कर सकते हो। अब फंक्शन में हमने पब्लिक नहीं लिखा, प्रॉपर्टीज़ में हमने पब्लिक लिखा, फंक्शन बाय डिफ़ॉल्ट पब्लिक होता है, ठीक है। और पब्लिक का मतलब क्या है? पब्लिक का मतलब हम आगे देखेंगे, एक्सेस मॉडिफायर जब देखेंगे, लेकिन अभी पब्लिक का मतलब ये समझ लो कि प्लेयर का एक ऑब्जेक्ट बन गया तो रन भी एक्सेस किया जा सकता है, नेम भी एक्सेस किया जा सकता है, स्पीड भी एक्सेस किया जा सकता है। ये सारी की सारी इसकी प्रॉपर्टीज़ और मेथड्स पब्लिक हैं। अब इस बारे में आगे हम बात करेंगे, तो अभी इस बात को आप पकड़ना मत, अभी छोड़ दो इस बात को, और ये देखो कि किस तरह से एक नया ऑब्जेक्ट और उसके मेथड्स और उसकी प्रॉपर्टीज़ जो हैं उनको एको कराया जाता है या फिर उनको सेट किया जाता है। ये यहाँ पर मैंने बताया था।
फिर हमने देखा था कंस्ट्रक्टर क्या होता है। कंस्ट्रक्टर एक फ़ंक्शन होता है जो कि ऑटोमेटिकली कॉल हो जाता है जब भी आप एक नया ऑब्जेक्ट बना रहे हो तब, ठीक है। और अब हम देखेंगे कि डिस्ट्रक्टर क्या होता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर 79.php करके एक बना लूँगा और जिस तरह कंस्ट्रक्टर होता है मैं 78 वाले प्रोग्राम से ही चालू करूँगा और मैं ये हटा देता हूँ क्योंकि ये नोट्स ऑलरेडी हमारे वहाँ पर हैं और यहाँ पर मैं इसको हटा लेता हूँ। ये आपको पिछली वीडियो में मिल ही जाएंगे, मैंने जो नोट्स लिखे हैं, ठीक है। और मैं यहाँ पर सिर्फ कंस्ट्रक्टर लिख देता हूँ और न्यू लाइन्स हटा देते हैं, न्यू लाइन्स कभी अच्छी नहीं लगती हैं। तो हमने यहाँ पर क्या किया था, हमने रोहन, हैरी और स्किल एफ ये तीन जो है एम्प्लॉयज़ बनाए थे, इनकी सैलरी हमने कुछ दी थी और उसके बाद हमने इन दोनों को प्रिंट किया था, हैरी और स्किल एफ को। तो यहाँ पर जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर अगर मैं इसको रन करूँ, आपको एग्जीक्यूट करके दिखाऊँ, तो मैं यहाँ पर local host slash oops slash seventy nine dot P H P, तो यहाँ पर देखो ये हैरी और स्किल एफ की जो सैलरी है वो प्रिंट होकर हमारे सामने आ गई है। अब कंस्ट्रक्टर फंक्शन ने क्या किया, कंस्ट्रक्टर ऑटोमेटिकली रन हुआ था रोहन के लिए और इस वैल्यू के लिए, हैरी के लिए और इस वैल्यू के लिए, स्किल एफ के लिए और इस वैल्यू के लिए। हम लोग अब देखेंगे कि डिस्ट्रक्टर क्या होता है। तो जिस तरह से हमारे पास कंस्ट्रक्टर होता है उसी तरह से कंस्ट्रक्ट की जगह अगर हम डिस्ट्रक्ट लिख दें तो वो एक डिस्ट्रक्टर फंक्शन बन जाता है। लेकिन इसका मतलब क्या हुआ, तो मैं I am destructing लिख देता हूँ यहाँ पर और आप लोगों को फिर पता चलेगा कि डिस्ट्रक्ट फंक्शन क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो I am destructing मैंने लिखा, तो अगर मैं इसको रिलोड करूँ अभी तो दो बार नहीं तीन बार I am destructing आया, जबकि मैंने प्रिंट किया था दो बार, लेकिन तीन बार I am destructing आया। ये एक नोट करने वाली बात है। तो ये हुआ क्या यहाँ पर और ये डिस्ट्रक्टर होता क्या है? कंस्ट्रक्टर तो समझ में आता है कि भाई एक ऑब्जेक्ट को जब बनाया जाता है तो उसको कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं। कंस्ट्रक्ट का मतलब जैसे बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन होता है ना, उसको बनाते हैं, उसी तरह से ऑब्जेक्ट का भी कंस्ट्रक्शन ही हो रहा है एक तरह से यहाँ पर, और फिर वो तैयार हो जा रहा है। बस ये है कि यहाँ पर मिली सेकेंड्स में तैयार हो जा रहा है ऑब्जेक्ट्स। बिल्डिंग में जो है दस दस साल लग जाते हैं बनने में, दस साल तो ज़्यादा बोल दिए, दो तीन साल में भी तैयार हो जाती है बिल्डिंग, लेकिन अगर बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है तो लग भी जाते हैं दस दस साल, ठीक है। डिपेंड करता है आपके मज़दूर कितने कम लेथार्जिक हैं, कितने आपके जो काम करने वाले हैं उनके पास पैसा है, तो उन सब चीज़ों पे डिपेंड, अ, मतलब करता है। मेरे घर के पास एक थी बिल्डिंग, वो पंद्रह पंद्रह साल में बनी थी। चलो इन सब बातों को छोड़ते हैं और यहाँ पर डिस्ट्रक्टर की बात करते हैं। डिस्ट्रक्टर क्या है कि जब भी आप एक ऑब्जेक्ट को डिस्ट्रक्ट करते हो, तब क्या होगा, वो ऑब्जेक्ट आपका ख़त्म हो जाएगा, नष्ट हो जाएगा। डिस्ट्रक्टर मतलब डिस्ट्रक्ट करने का मतलब नष्ट करना, ठीक है। तो नष्ट कब होगा ऑब्जेक्ट? नेचुरली, नेचुरली तब नष्ट होगा जब स्क्रिप्ट ख़त्म हो जाएगी, यानी कि जब यहाँ तक ये PHP स्क्रिप्ट जो है वो फाइनली ख़त्म हो जाएगी, उसको एग्जीक्यूशन और किसी कोड का नहीं करना है, तब वो ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे कि ये देखेंगे कि तीन बार हमारा जो डिस्ट्रक्टिंग, ये जो मैंने डिस्ट्रक्ट फंक्शन के अंदर लिखा वो क्यों प्रिंट हुआ। तो तीन हमने क्योंकि ऑब्जेक्ट्स बनाए, और जब PHP स्क्रिप्ट खत्म होगी तो क्या होगा, ये तीनों के तीनों ऑब्जेक्ट्स डिस्ट्रक्ट हो जाएंगे, यानी कि ख़त्म हो जाएंगे। और ये जब ख़त्म होंगे तब सबके लिए अपना अपना डिस्ट्रक्ट फंक्शन कॉल होगा। मैं यहाँ पर इसमें यहाँ पर ना बी आर भी लगा देता हूँ, तो बी आर लगाऊंगा ना तो नई लाइन में आपको देखने को मिलेगा, आपको जो है देखने में भी मज़ा आएगा। मैं यहाँ पर भी न्यू लाइन लगा देता हूँ, सब जगह लगा देता हूँ न्यू लाइन, जहाँ जहाँ कुछ भी प्रिंट कर रहा हूँ मैं, जहाँ भी एको है वहाँ न्यू लाइन होगी। यहाँ पर देखो मैंने बी आर नहीं लगाया था, ठीक है। और रिलोड, और I am destructing, I am destructing, I am destructing, ठीक है। अब अगर मुझे ये देखना है कौन सा ऑब्जेक्ट डिस्ट्रक्ट हो रहा है पहले, तो ये मैं कैसे देखूंगा, तो मैं यहाँ पर सिंपल दिस एरो नेम कर दूंगा, ठीक है। तो जो भी ऑब्जेक्ट डिस्ट्रक्ट हो रहा है उसके लिए ये लाइन रन हो रही होगी, और जब ये लाइन उसके लिए रन हो रही होगी तब क्या होगा कि यहाँ पर दिस एरो नेम, जो ये प्रॉपर्टी है हमारी नेम नाम की प्रॉपर्टी जो कि हमने यहाँ सेट की थी, वो मुझे प्रिंट होती हुई दिखेगी। तो यहाँ पर देखो स्किल एफ पहले डिस्ट्रक्ट हुआ, फिर हैरी डिस्ट्रक्ट हुआ, फिर उसके बाद यहाँ रोहन लिख के आया। लेकिन ये हुआ क्या आप लोग सोच रहे होगे, तो देखो यहाँ पर होता क्या है कि मैंने बी आर पहले लगा दिया और उसके बाद मैंने दिस डॉट नेम लगाया। मैंने इसको थोड़ा ऐसे लिखना चाहिए था, बी आर को बाद में लगाना चाहिए था ताकि कुछ इस तरह से ही दिखे। तो I am destructing skill F, फिर हैरी, फिर रोहन, तो ये इस ऑर्डर में डिस्ट्रक्ट हो रहे हैं। तो आप लोग देखो ये किस ऑर्डर में डिस्ट्रक्ट हो रहे हैं। सबसे पहले वो डिस्ट्रक्ट हो रहा है जो कि सबसे एंड में बना था। तो इस तरह से ये आपके जो PHP ऑब्जेक्ट्स हैं वो डिस्ट्रक्ट हो जाते हैं जब भी PHP स्क्रिप्ट आपकी जो है वो ख़त्म होती है, और यही काम होता है आपके डिस्ट्रक्ट फंक्शन का। सो आई होप कि आप लोगों को ये जो है समझ में आ गया होगा। अब कभी-कभी आप लोग हो सकता है चाहेंगे कि जब आपकी PHP स्क्रिप्ट ख़त्म हो जाए तब आप कुछ काम करवाएं, या फिर जब भी आपके ऑब्जेक्ट्स डिस्ट्रक्ट हो जाए यानी कि उनका काम समाप्त हो जाए तब कुछ काम करवाना चाहें आप अपने स्क्रिप्ट से, तब आप वो कोड डिस्ट्रक्ट के अंदर डाल सकते हो। और जैसे ही आप ऐसा करोगे तो आपका ये जो है आराम से डिस्ट्रक्ट भी हो जाएगा ऑब्जेक्ट और आपका काम भी हो जाएगा जो आप करवाना चाहते हो। सो आई होप कि आप लोगों को जो डिस्ट्रक्टर और कंस्ट्रक्टर है वो समझ में आ गए होंगे। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा अभी कि इसको लिख देता हूँ, यहाँ पर अच्छे से मार्क कर देता हूँ और आप लोगों को मैं कोड दे दूंगा, अपडेट कर दूंगा सारा कोड वेबसाइट पर, आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। कंट्रोल एस टू सेव और प्रॉपर्टीज़ ऑफर क्लास, ये सब चीज़ें मैंने लिख दी हैं। और यहाँ पर एको आई एम डिस्ट्रक्टिंग सब कुछ एकदम आपका सही चलेगा। आप लोग प्रैक्टिस करें, इसको अपने हिसाब से रन करके देखें तो आप लोगों को जो है और फ़ायदा होगा, ठीक है। सो आई होप कि ये आप लोगों को हेल्पफुल रहा होगा। और आप लोगों ने अभी तक अगर ये PHP की playlist एक्सेस नहीं करी है तो इसको ज़रूर एक्सेस करें, स्टार्टिंग से देखें इसको अगर आप लोगों ने नहीं देखी है तो। और उसी के साथ साथ अगर आप लोगों को कभी भी कोई प्रॉब्लम आती है Object Oriented Programming में, मैं कहूँगा कि Object Oriented Programming वाला पार्ट आप लोग ज़रूर से वापस से देखना कंसिडर करें। तो ये मेरी एक सजेशन रही है आप लोगों के लिए कि सिर्फ Object Oriented Programming वाला पार्ट आप लोग फिर से देख लें। ये करेंगे आप लोग तो आप लोगों को बहुत आसानी होगी देखने में और समझने में कि ऊप्स क्या होता है, और PHP की ये सीरीज जो है आप कंटिन्यू कर पाएंगे। हमने काफ़ी डिप्लॉयमेंट वाला पोर्शन कवर किया है यहाँ पर, और उसका रीज़न ये था कि जो PHP वाले लोग होते हैं वो डिप्लॉयमेंट में काफ़ी फंस जाते हैं कभी-कभी, और मैंने डिटेल में आपको डिप्लॉयमेंट कवर करके बताया और मज़ा आया होगा आप लोगों को। अगर आया तो मुझे कमेंट करके नीचे बताओ, येस लिख के बताओ कमेंट में। मैं ये भी देखना चाहता हूँ कि ये वीडियो पूरा कौन देख रहा है। मुझे पता है बहुत कम लोग हैं जो कि येस लिखने वाले हैं कमेंट में, और मैं चाहता हूँ कि आप लोग लिख दो येस, ताकि पता चले यार वो लोग हैं कौन जो पूरा वीडियो देखते हैं और येस लिखना चाहते भी हैं। और अगर आप लिखोगे दिल से खुशी होगी। और अगर आप लोगों ने वीडियो लाइक नहीं किया तो वीडियो लाइक कर देना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.